जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। साथियों, इस वीडियो में हम 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पर देखने वाले हैं। ये उत्तराखंड की लगभग सभी परीक्षाओं के लिए लाभदायक होंगे। कोई भी परीक्षा अगर आपकी आगामी है तो इसको जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। बाकी ukpsc के previous year paper आपको प्लेलिस्ट पर मिल जाएंगे, आप उनको जरूर विजिट कर सकते हैं if you are an aspirant of Uttarakhand. तो पहला प्रश्न यहाँ पर है, दोनों लैंग्वेजेस में यहाँ पर अवेलेबल है प्रश्न। भारत में किस विश्वविद्यालय को हरित क्रांति का अग्रदूत माना जाता है? अब बात आती है कि हरित क्रांति किससे संबंधित थी, तो ये कृषि खाद्यान्नों से संबंधित थी, तो कृषि इसका हो जाएगा। बाकी इसमें पूछा गया है कि किस विश्वविद्यालय को इसका जो है अग्रदूत माना जाता है, तो वो जीबी पंत यूनिवर्सिटी यानी कि गोविंद वल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय पंतनगर इसको जो है माना जाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, इससे कई सारे प्रश्न बन सकते हैं, जैसे गोविंद बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय ये कब बना, तो ये 1960 ईस्वी में बना था। कब? 17 नवंबर 1960 ईस्वी में ये बना था। बाकी जो ये विश्वविद्यालय आपने देखा ही होगा पंतनगर में है। और अगर बात करें जो गोविंद बल्लभ पंत थे वो कौन थे, तो वो उत्तर प्रदेश के जो संयुक्त प्रांत था हमारा, उसके पहले मुख्यमंत्री भी थे, यूपी के पहले मुख्यमंत्री थे, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और साथ में इनका जो नेटिव पैलेस कहें या प्लेस कहें, जो प्लेस कहते हैं इसको स्थान, तो वो था कहाँ? अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में इनका जन्म हुआ था, तो ये अल्मोड़ा के ही थे दोस्तों। इसके बारे में कई बार पूछे जाते हैं प्रश्न। और इनको भारत रत्न भी मिला था। जो भारत रत्न इनको दिया गया था अराउंड 1957 के अराउंड इनको ये भारत रत्न दिया गया था। तो ये सारी चीज़ें आप ये जो है ध्यान में रख सकते हैं, कोई भी एक प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। उन्नीस सौ चौरानवे में किसे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार मिला? तो एडवेंचरस पुरस्कार किसको मिला था? ये मिला था चंद्रप्रभा ऐतवाल को। दोस्तों ये उत्तरकाशी की थी और एक माउंटेनियर है, पर्वतारोही है, और इसका भी ध्यान रखें। इनसे रिलेटेड जो इन्होंने पर्वत श्रेणियां जो इन्होंने फतह की हैं उनमें है श्रीकंठ, संतोपद, जो कि 7000 से अधिक मीटर की ऊंचाई वाले जो है पर्वत शिखर हैं। अगला प्रश्न, भारत के प्रधानमंत्री के सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो ये अजीत डोभाल है। इनको क्या है दूसरा कार्यकाल मिल रखा है, अभी भी ये वर्तमान में भी ये कार्यरत हैं। अगला प्रश्न, भारत में चुनाव आयोग ने कब ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का जो है प्रयोग आरंभ किया? तो इस संबंध में मैं एक डिटेल आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। इसमें जो एक डिटेल ये है कि जो सबसे पहले इसका प्रयोग किया गया था उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में, जो उपचुनाव है उनके लिए किया गया था ये केरल में उन्नीस सौ बयासी में। बाकी कई बार जैसे विधानसभा की बात करें तो 1999 में स्टार्ट किया गया था। मैं आपको एक बार एक जो है पेज आपको दिखा देता हूँ। तो ये पेज आप यहाँ पर जो है देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ईवीएम में। तो जो पहली बार यहाँ पर देख सकते हैं ईवीएम का इस्तेमाल पहली बार उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में हुआ था केरल में। लेकिन जो गोवा विधानसभा के लिए जो आम चुनाव थे 1999 में पहली बार इसका इस्तेमाल किया गया। तो इस हिसाब से आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं।
तो साथियों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दंगल फिल्म जीवन पर आधारित है, तो ये महावीर सिंह फोगाट के जीवन पर ये आधारित जो है मूवी है। ग्रीन हाउस गैसें सम्मिलित करती हैं, ये क्या सम्मिलित करती हैं? कार्बन डाइऑक्साइड बिल्कुल सही, मीथेन भी, नाइट्रस ऑक्साइड भी, तो उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। हालांकि ज़्यादा मात्रा में क्या करती है? कार्बन डाइऑक्साइड करती है। अगला प्रश्न है हमारा, जनगणना 2011 का नारा था, तो वो नारा क्या था? हमारी जनगणना हमारा भविष्य। ऑप्शन बी को यहाँ पर आप टिक कर लेंगे, आवर सेंसस आवर फ्यूचर। अगला प्रश्न, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूर्णन करती है? In which direction the earth rotates around its axis. तो पश्चिम से पूर्व इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा। ये हमने छः सात से ही पढ़ना स्टार्ट किया होगा कि पृथ्वी जो है पश्चिम से पूर्व की तरफ यहाँ पर जो है रोटेट करती है। भूकंप द्वारा सर्जित ऊर्जा की मात्रा किस नाम से जानी जाती है? तो उसको मैग्नीट्यूड कहा जाता है। ऑप्शन सी को यहाँ पर आप टिक कर लेंगे। तो भूकंप से रिलेटेड एक दो तीन प्रश्न यहाँ पर हैं जो कई बार पूछे जाते हैं। भूकंप मूल के जो सीधे ऊपर पृथ्वी की सतह पर स्थित स्थान को क्या कहा जाता है? तो इसको अभिकेंद्र या फिर ऊपरी केंद्र कहा जाता है। अब मैं आपको एक बार चित्र के माध्यम से समझाने का प्रयास करता हूँ। मान लीजिए ये सतह है और यहाँ पर क्या है, इसका जो है सेंटर है या फोकस है जहाँ से भूकंप स्टार्ट हुआ या ये इसका केंद्र था। तो इसके ठीक ऊपर ये अगर पृथ्वी की सतह है तो इसके ठीक ऊपर यहाँ पर जो केंद्र होगा इसको क्या कहते हैं? ऊपरी केंद्र या अभिकेंद्र कहते हैं। तो इसका आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न, पृथ्वी के भीतर का वह बिंदु जहाँ भूकंप की उत्पत्ति होती है किस नाम से जाना जाता है? तो उसको क्या कहते हैं? फोकस कहते हैं। ऑप्शन सी को आप यहाँ पर टिक कर लेंगे। अगला प्रश्न है, भूकंप के द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा क्षमता का मापन निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? भूकंप पैमाना, रिक्टर पैमाना या सिस्मिक पैमाना या टेमलर। तो रिक्टर स्केल क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा, उस पर यह अंकित किया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के मध्य से निम्न में से कौन सी रेखा गुजरती है? मकर, विषुवत, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा या कर्क रेखा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कर्क रेखा यहाँ पर से गुजरती है। कर्क रेखा जो है विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा और उत्तरी गोलार्ध के बीच से ये रेखा गुजरती है। तो ये भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने राज्यों से? आठ राज्यों से होकर गुजरती है। इन आठ राज्यों के अगर नाम बताएं तो गुजरात सबसे पहले, गुजरात पश्चिम से, तो गुजरात पहला, उसके बाद यहाँ पर राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, इन आठ राज्यों में ये रेखा जो है गुजरती है। अगला प्रश्न, भारत की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो ऑब्वियसली ये बंगाल की खाड़ी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। ये बांग्लादेश और भारत के बीच आपने देखा होगा जहाँ पर म्यांमार, भारत और बांग्लादेश के नीचे जो खाड़ी है उसी को बंगाल की खाड़ी कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, वेलेजली भारत कब आया? तो वेलेजली, जो लॉर्ड वेलेजली था वो भारत कब आया था, ये इसमें क्या है पूछा गया है। तो पैंतीसवें का सही उत्तर क्या हो जाएगा? सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। आप यहाँ पर ऑप्शन देख सकते हैं, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अष्टाध्यायी किसने लिखी? तो ये पाणिनि ने लिखी थी, महर्षि पाणिनि ने ये लिखी है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा नाम क्या है? तो हड़प्पा संस्कृति भी इसको कहा जाता है। ऑप्शन बी को यहाँ पर टिक कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, मौर्य समाज की राजधानी कहाँ थी? तो मौर्य समाज की राजधानी कहाँ थी? पाटलिपुत्र में थी। और जो मौर्य समाज की स्थापना किसने करी थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने, और उनके गुरु चाणक्य थे। साथ में जो उन्होंने नंद शासक को उन्होंने हराकर मौर्य साम्राज्य की जो है नींव रखी थी, इसका आप ध्यान रखेंगे। और जो अशोक थे वो भी मौर्य वंश के ही जो है राजा थे। अगला प्रश्न है, अकबर का शासनकाल जाना जाता है उदारता का युग, सहिष्णुता का युग। ऑप्शन ए और बी यहाँ पर दोनों करेक्ट हो जाएंगे, तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा सही उत्तर। गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो गुरु नानक का जन्म हुआ था तलवंडी में हुआ था, जो कि पाकिस्तान में है अभी। तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा। ये जो सिखों के पहले गुरु ये थे गुरु नानक जी। तो दोस्तों आज के 20 प्रश्न जो महत्वपूर्ण कुछ इस प्रकार से थे। बाकी आप कमेंट कर सकते हैं वीडियो कैसी लगी, और ऐसे ही वीडियोस लगातार आते रहेंगी। जॉब अपडेट जुड़े रहें। धन्यवाद।